ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ Akaal Channel ਤੋਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਔਰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਸਤਰੀ ਪਾਰਕ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰਨ ਆਏ ਹਾਂ ਔਰ ਇੱਥੇ ਜੋ ਤਿਆਰੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ, ਇੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੀ ਰੈਲੀਆਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ ਔਰ ਇੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਦੇ ਆ। ਇੱਧਰ ਦੇ ਲੋਕਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਿਗਮ ਪਾਰਸ਼ਦ ਕਾਉਂਸਲਰ ਇਸ ਏਰੀਏ ਤੋਂ, ਗਾਂਧੀਨਗਰ ਦੇ ਇਸ ਏਰੀਏ ਤੋਂ ਹਸੀਬੁਲ ਹਸਨ ਸਾਹਿਬ ਜੁੜੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਆ ਜੀ। जनाब, क्या कहना चाहेंगे, क्या लगता है इस बार किसकी सरकार बननी चाहिए और आम आदमी पार्टी से आप काउंसलर हैं, अगर बननी चाहिए तो किस मुद्दे पे बननी?
देखिए, किसकी सरकार बनना चाहिए ये कोई नहीं है, प्रधानमंत्री कौन बनना चाहिए, प्रधानमंत्री कैसे हटना चाहिए, ये इसका मुद्दा है। सरकार तो गठबंधन की बनेगी, ये सौ परसेंट सच है। और दिल्ली के अंदर सातों की सातों सीटें आम आदमी पार्टी की निकलेगी, ये भी सच है। और जहां तक प्रश्न रह गया कि अमित शाह और आपके प्रधानमंत्री की जोड़ी का, वो सौ में से सौ परसेंट अमित शाह मोदी की जोड़ी इस बार खत्म होना ही होना है।
खत्म होगी कैसे खत्म कर पाएंगे?
जी, बिल्कुल खत्म हो।
दिल्ली के अंदर गठबंधन हमारा कांग्रेस के साथ हुआ नहीं, आपको नहीं लगता अगर ये गठबंधन हो जाता तो मुकाबला आसान रहता?
देखिए, दिल्ली के अंदर तो हम सड़सठ में से सत्तर में से सिक्सटी सेवन सीटें हम लोगों ने जीती थी। हमें दिल्ली में गठबंधन की कोई आवश्यकता नहीं थी। हम आज भी सातों की सातों सीटें दिल्ली के अंदर जीत रहे हैं।
फिर भी आम आदमी पार्टी की तरफ से की गई थी गठबंधन की, और अभी अजय माकन कांग्रेस से वो भी कह चुके हैं कि अगर गठबंधन हो जाता तो शायद हम bjp को हरा पाते। अभी इस सिचुएशन में गठबंधन ना होने से क्या आपको लगता नहीं त्रिकोणीय मुकाबले से जो फायदा है वो कहीं ना कहीं bjp को पहुंचेगा?
देखिए, अजय माकन जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि वो पिछली बार भी तीसरे नंबर पे आए थे और इस बार उनके सातों की सातों कैंडिडेटों की जमानत जब्त होगी। और जहां तक गठबंधन की बात रही, हम लोग दिल्ली में गठबंधन की बात नहीं कर रहे थे, हम लोग पंजाब में गठबंधन की बात कर रहे थे, हम लोग चंडीगढ़ में गठबंधन की बात कर रहे थे, हम लोग हरियाणा में गठबंधन की बात कर रहे थे, हम इकतीस सीटों पे गठबंधन की बात कर रहे थे। हम इसलिए गठबंधन की बात कर रहे थे कि मोदी और अमित शाह की जोड़ी को रोका जा सके। दिल्ली के अंदर हमें कोई किसी गठबंधन की जरूरत नहीं है। सत्तर में से हमने सड़सठ सीटें लेके आए थे। आप जिस एरिया में खड़े हुए हैं वहां पे अस्सी परसेंट नब्बे परसेंट वोट आम आदमी पार्टी को पड़ा था। और आप किसी भी क्षेत्र के अंदर जाएंगे, आप जहां भी जाएंगे वहां पे सिर्फ आम आदमी आम आदमी पार्टी ही आपको नजर आएगी पूरी दिल्ली के अंदर।
आपसे बात करेंगे, आपसे फिर आपके पास वापस आएंगे। आपको क्या लगता है आम आदमी पार्टी की सरकार बननी क्यों चाहिए?
देखिए, ऐसा है, जिस तरीके से पिछले पांच सालों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी और उन्होंने समाज में नफरत फैलाने के अलावा कोई काम नहीं किया, न कोई विकास का काम किया, सिवाय नफरत, सिवाय हिंदू मुस्लिम, सिवाय मंदिर मस्जिद के अलावा कोई काम का नहीं किया। इस तरीके से आज जो उनका पिछला सांसद था महेश गिरी इस इलाके से, उसने कभी कोई काम नहीं किया, उसने कभी किसी लोगों ने महेश गिरी की शक्ल तक नहीं देखी है।
यही कारण यही कारण हो सकता है टिकट कटने का।
नहीं, हाँ, ये कारण भी हो सकता है क्योंकि वो कहीं भी क्षेत्र में कहीं दिखे नहीं। दूसरी बात, इस बार जो भारतीय जनता पार्टी का जो इस बार प्रत्याशी आया हुआ है गंभीर, तो गंभीर सेलिब्रिटी है, अगर यहाँ की जनता उसे वोट दे भी देगी तो उससे मिलने कहाँ जाएगी? वो सेलिब्रिटी है, वो अपना जो है मैचों में रहता है, मैचों में वो रहता है, तो उससे मिलने कहाँ जाएगी? दूसरी बात, जो हमारा कांग्रेस का जी जो कांग्रेस का हमारा प्रत्याशी है अरविंद सिंह लवली जी, उसका कोई भरोसा नहीं।
मैच तो वो छोड़ चुके हैं। खैर
वो आज जीतने के बाद दोबारा bjp में वापस चला जाए लोगों को छोड़ के, उसका कोई भरोसा नहीं। दूसरी बात, जो हमारी आम आदमी पार्टी की जो प्रत्याशी आतिशी जी, उसने एजुकेशन के क्षेत्र में जो क्रांतिकारी बदलाव किए, उस एजुकेशन के क्षेत्र में क्रांतिकारी बदलाव की बुनियाद पर आम आदमी पार्टी की जो प्रत्याशी है वो सबसे एक नंबर पे है और आज पूर्वी दिल्ली की सबसे एक नंबर की प्रत्याशी है। पूर्वी दिल्ली की सारी जनता इस बात के लिए तहैया कर चुकी है कि वो आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी को वोट देकर और इंशाल्लाह आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी को जिताकर लोकसभा में भेजेगी।
आप क्या कहना
हम तो यही कहना चाहेंगे कि हमारे पूर्वी दिल्ली से गौतम गंभीर तो गंभीरता में है और कांग्रेस पार्टी विफल है एकदम। और हमारी आतिशी मैडम पूर्ण बहुमत से जीत रही है, कोई रोकने वाला नहीं है। और गांधीनगर की एकता मजबूत है, वॉलंटियर मजबूत है, सब एक है।
चाहेंगे? क्या कहना है? गौतम गंभीर एक सेलिब्रिटी है और अगर उनकी रैलियों में देखते हैं तो बहुत भीड़ भी नजर आती है। क्या
कहीं कहीं भीड़ नहीं है, कुछ नहीं है। जो पेड़ करके बुलाए जाते हैं बंदे, पेड़ बंदे हैं वो। और हमारी आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता निःशुल्क भूखे प्यासे लगे रहते हैं आतिशी के साथ और पूरा समर्थन है पूर्वी दिल्ली की जनता का।
कुछ कुछ लेडीज लेडीज भी यहाँ पर दिख रही है मुझे, मैं चाहूँ उनसे भी बात करूंगा। आपका नाम?
निधि सैनी।
क्या कहना चाहेंगे?
जी देखिए, आतिशी जी बहुत अच्छा कार्य कर रही है, शिक्षा में बहुत अच्छी क्रांति लाई है मैम हमारी। अभी तक सरकारी स्कूलों की व्यवस्था बिल्कुल अच्छी नहीं थी, मैम के आने के बाद व्यवस्था अच्छी हुई है। अब एम पी बन के मैम आएंगी तो और अच्छी व्यवस्था करेंगी। हम लोग सब मैडम के समर्थन में हैं।
एक सवाल आपसे भी रहेगा कि पूरी दिल्ली के अंदर बात करें, सिर्फ दो ही महिला कैंडिडेट्स को टिकट दी गई है। अगर bjp से बात करें तो बीजे तीन महिला कैंडिडेट, हर पार्टी से एक है और तीन महिला कैंडिडेटों को टिकट दी गई है हर पार्टी की तरफ से। क्या आप इससे संतुष्ट हैं कि एक ही महिला, एक एक महिला कैंडिडेट ही दी गई है? अगर बात करें कांग्रेस से शीला दीक्षित, मीनाक्षी लेखी bjp से, आतिशी आम आदमी पार्टी से, क्या ये सात में एक का आंकड़ा से आप सहमत हैं?
नहीं, बिल्कुल सहमत नहीं है। आंकड़ा तो ज्यादा होना चाहिए था महिलाओं का। कोई नहीं, अब एक को दी है तो हमारी मैडम सारी महिलाओं को स्ट्रॉन्ग करके दिखाएंगी। आतिशी जी ही विजय होंगी।
ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਹਾਂ, ਕਮਲ ਅਰੋੜਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਕਮਲ ਜੀ? ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲ ਲੈਂਦੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਅੱਜ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੌਤਮ ਗੰਭੀਰ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਸੈਲੈਬ੍ਰਿਟੀ ਹੈ, ਅਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਲਵਲੀ ਵੀਹ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਆਤਿਸ਼ੀ arvind kejriwal ਦੀ ਪੰਜ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਢੇ ਚਾਰ ਪੰਜ ਸਾਲ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਹੈਗੀ ਆ ਔਰ ਆਤਿਸ਼ੀ ਤਕਰੀਬਨ ਡੇਢ ਦੋ ਸਾਲ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਰਕਿੰਗ ਹੈ, ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਵੋਟਾਂ ਮੰਗਣ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਵੱਡੇ ਸਟਾਰਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਜਾਂ ਸੈਲੈਬ੍ਰਿਟੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜਾਦੂ ਚੱਲ ਪਾਏਗਾ?
ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਝ ਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ arvind kejriwal ਜੀ ਨੇ, ਮਨੀਸ਼ ਸਿਸੋਦੀਆ ਜੀ ਨੇ ਜੋ ਵੀ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਤੈਅ ਕੀਤਾ, ਬਹੁਤ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦੀ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਪ੍ਰਗਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਸ਼੍ਰੇਅ ਉਹਦਾ ਆਪਣੀ ਆਤਿਸ਼ੀ ਜੀ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ। ਔਰ ਕੱਲ ਵੀ ਬਾਰ੍ਹਵੀਂ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅਨਐਕਸਪੈਕਟੇਬਲ ਹੈਗਾ ਸੀ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਨੰਬਰਾਂ ਤੋਂ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਪਾਸ ਹੋਏ ਨੇ, ਜਿਹੜੀ ਜਿਹਦੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਉਮੀਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਔਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਤੇ ਅਗਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਬੋਲਦੇ ਹੋਏ ਇੰਨਾ ਹੀ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਕੰਮ ਬੋਲਦਾ ਹੈ ਔਰ ਕੰਮ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਕਰਨ ਦੀ ਕਦੀ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਗਰ ਉਹਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਦੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਰਕਰ, ਕਾਰਜਕਰਤਾ ਔਰ ਈਵਨ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਦੇ ਲੈਵਲ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਕੰਮ ਕਰਨ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਤ ਬੇਰਾਤ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਸੀਂ ਬੁਲਾ ਲਓ ਔਰ ਪਬਲਿਕ ਦੇ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਕਦੀ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟਦੇ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਤਿਸ਼ੀ ਜੀ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਗਏ ਹਾਂ ਔਰ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਕੀਤਾ। ਔਰ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਫ੍ਰੀ ਹੈਂਡਡ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ ਔਰ ਅਗਰ ਡੀਡੀਏ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਾਲਜ ਔਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜਲਦ ਪੂਰਾ ਹੋਏਗਾ।
ਪੂਰਨ ਰਾਜ્ય ਦੀ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਵਰਕਰ ਇੱਥੇ ਮੁਝੇ ਚਾਹੀਏ ਪੂਰਨ ਰਾਜ્य ਹੈ, ਕਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਲੈ ਸਕਾਂਗੇ? ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਸੱਤ ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸੱਤ ਜੇ ਮੰਨ ਲਓ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਜਿੱਤ ਵੀ ਗਏ, ਕੀ ਪੋਸਿਬਿਲਿਟੀ ਹੈ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਪੂਰਨ ਰਾਜ્य ਮਿਲ ਜਾਏ?
ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਥੋੜੇ ਥੋੜੇ ਤੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇੱਕਦਮ ਅਸੀਂ ਸਹੀ ਕਹੀਏ ਕਿ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਪੀਐਮ ਮੰਨ ਜਾਣਗੇ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇੰਨਾ ਕੋਈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਬੇਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਸੱਤੋਂ ਵਿਧਾਇਕ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਕੋਈ ਵੀ ਡਿਮਾਂਡ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਪੁਰਜੋਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਆਪਣਾ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ।
आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं तो ये कहना चाहूंगा आतिशी जी को जीतना चाहिए, उन्होंने शिक्षा के नाम पे बड़ा काम किया है। आतिशी जीती जीतेंगी तो और भी काम दिल्ली में ज्यादा होंगे। पढ़ाई के लेवल पे बहुत अच्छा काम किया उन्होंने।
ठीक है, एक सवाल आप सभी से, क्योंकि यहाँ पर मैं देख रहा हूँ सारे हमारे साथ कुछ मुस्लिम भाई भी हैं, मैं चाहिए चाहूंगा आपसे आगे आ जाइए। हमेशा एक इल्जाम जो है bjp के ऊपर, थोड़ा सा इधर आ जाइए, मैं चाहूंगा आपसे भी कि एक हमेशा एक इल्जाम लगाया जाता है bjp के ऊपर कि bjp जो है धर्म की राजनीति करती है, और जब bjp से बात करते हैं वो कहते हैं नहीं हम तो जी सेक्युलर हैं, हम तो कम्युनल नहीं है। आप उनकी इस बात से सहमत हैं या नहीं?
हम भारतीय जनता पार्टी से कभी भी सेकुलर नहीं है, क्योंकि वो आज तक सेकुलर राजनीति नहीं करती। वो तो मंदिर के नाम पर, मस्जिद के नाम पर, पाकिस्तान के नाम पर वोट मांगती है लोगों से, और पुलवामा जैसा मुद्दा लेकर के खुद ही बलवा करा करके और खुद ही जो है उसका जो है फायदा लेना चाहती है इलेक्शन में। जो हमारे केजरीवाल जी ने कहा है कि आने वाला टाइम है ये पुलवामा का भी मामला जो है खुलेगा इनका, तो ये जो है हिंदू और मुस्लिम की राजनीति करती है, जो नहीं होना चाहिए देश के अंदर। ये देश सबका, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई, और सबको चाहिए कि हिंदुस्तान के अंदर, हिंदुस्तान में बाबा अम्बेडकर के संविधान का पुरजोर स्वागत करना चाहिए और उसको मानना चाहिए। ये लोग आइंदा अगर इस बार दो हज़ार उन्नीस में मोदी सरकार अगर आती है तो ये संविधान ही खत्म कर देंगे और ये बिल्कुल अंग्रेजों की तरह हुकूमत करना चाहते हैं। इसलिए मैं ये चाहता हूं कि संविधान इस तरह खत्म हो सकता है कि ये लोग चाहते कि दो हज़ार उन्नीस में हम ज्यादा से ज्यादा सीटें लेकर के आए और संविधान को चेंज करें पार्लियामेंट में।
संविधान कैसे खत्म हो सकता है?
हिटलर ने कर दिया था, जैसे हिटलर ने चेंज कर दिया था संविधान। और रही आतिशी जी की बात, तो इन्होंने एक रुपए महीने पे नौकरी की है शिक्षा के मामले में, और ये तो लवली जी टिकट ले आए, अपनी इज्जत ये भी गंवा देंगे। इनसे एक काउंसलर तक तो निकला नहीं, और ये दस एम एल ए के ऊपर ये एम पी कैसे बनेंगे? एक काउंसलर की इनकी औकात नहीं जो एक काउंसलर निकाल लेते। जो पंद्रह साल शिक्षा मंत्री रहा, उनका स्कूल का आज हालात देखिए कैसे है, और पंद्रह साल पहले जो रहा शिक्षा मंत्री वो देखिए कैसे है। इनकी औकात नहीं जो एक काउंसलर जीत के दिखा देते, और ये टिकट ला करके ये और फंस गए। अगर हमारा केजरीवाल समर्थन मांग रहा था कि हमारा गठबंधन कर लो, ये बहुत अच्छा होता, और हम दोनों आदमी को भगा देते यहाँ से, अमित शाह को भी और मोदी को भी भगा देते यहाँ से, मगर इन्होंने चाहा नहीं। इनकी चाल है कि bjp को फायदा पहुंचे, इस मामले में इन्होंने गठबंधन नहीं किया कांग्रेस ने। हमारे हर मंच पे बोला
कांग्रेस पे आरोप लगा रहे हैं आप, कांग्रेस पे आरोप लगा रहे हैं आप।
नहीं नहीं, ये हमारे केजरीवाल ने हर मंच पे ऐलान करा हम गठबंधन को तैयार हैं। उनके आप मंच की सारी मीटिंग देख लीजिए, इन्होंने हर मंच पे ऐलान करा कि हम कांग्रेस से गठबंधन को तैयार हैं, लेकिन कभी शीला ने रास्ता दिखा दिया, कभी उन्होंने रास्ता दिखा दिया और बात को काट दिया उन्होंने, गठबंधन को नहीं करा। जो लास्ट में आके फिर हमें मजबूरन मेहनत कर रहे हैं और काम कर रहे हैं, और हम जीतेंगे। हमारी नीयत साफ है, हमारा कार्यकर्ता ईमानदार है, कोई मुकदमेबाज नहीं है, कोई कार्यकर्ता हमारा मुखबर नहीं है, कोई कार्यकर्ता हमारा रिश्वतखोर नहीं है। अगर साबित कर दे तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा आज से। आम आदमी पार्टी, आम आदमी पार्टी।
नहीं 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 नहीं, पर आप आपसे मैं जानना चाहूंगा, अभी भी बात चल रही है, आप कह रहे हैं कि कोई रिश्वतखोर नहीं है, कोई कार्यकर्ता ऐसा नहीं है, पर अभी भी बातें चल रही हैं कि शायद मोदी सरकार की तरफ से जो है जो विजय गोयल जी वो कह भी रहे हैं कि दस से चौदह एम एल ए जो हैं आम आदमी पार्टी के हमारे टच में हैं, दस दस करोड़ में खरीदने जो की बातें जो है मनीष सिसोदिया जी भी कह रहे हैं कि हमारे एम एल ए को खरीदने की कोशिश की जा रही है और शायद कुछ खरीदे जा भी चुके हैं, तो आप कैसे कह सकते हैं कि रिश्वतखोरी नहीं है?
वो अभी साबित होने पे बात है, आप मुझे साबित कर दो केजरीवाल जी एक सिकड़ नहीं निकालेंगे उसको निकाल देंगे। ऐसे ही हमारे बाकी कपिल मिश्रा भी हुए थे यहाँ पे, जो हमारे जल बोर्ड के मंत्री थे, हम उनकी नीयत पहले ही पहचान गए थे। यहाँ मंच लगने से पहले हम उनके मंच पे नहीं गए, लोग देर में पहचाने, हम उनकी नीयत को पहले पहचान गए थे। आज वो bjp के साथ में है। केजरीवाल एक मिनट नहीं लगाता, समझौता नहीं होगा, ईमानदारी से समझौता नहीं करेंगे, रिश्वतखोरों को, भ्रष्टाचारों को निकाल करेंगे, बेईमानों को, जिन्होंने सत्तर साल में देश को लूटा है। आज जो हमारी जनता परेशान है, सब शिक्षा से, नौकरी से, हर मामले से गरीबी जो आई है, ये इन्हीं इन्हीं सत्तर साल वाली हुकूमत से आई है। अगर ये सत्तर साल की सत्ता होती है सही, तो आज ये देश हाल नहीं होता। हमने माना काम करा है, कांग्रेस ने काम किया है, लेकिन सबसे बड़ा इन्होंने नुकसान भी पहुंचाया है इसी कांग्रेस पार्टी ने। आज मैं ये कहना चाहता हूँ, मैंने भी अड़तीस साल कांग्रेस की हुकूमत में कार्य करता रहा हूँ मैं भी ये सोच करके आया हूँ।
आपने काम किया, क्यों छोड़ा फिर आपने काम?
मैं अड़तीस साल कांग्रेस का कार्य करता रहा हूँ।
क्यों छोड़ा फिर, क्या वजह रही?
क्यों छोड़ा कि कार्यकर्ताओं को उसमें मान सम्मान नहीं मिलता, बेईमानों का उसमें साथ मिलता है, दलाल उसमें साथ रहते हैं, कांग्रेस उनकी सुनती है। खुद मैं आपको एक पर्चा दिखाऊंगा, मेरे पास लेटर लिखे रखा है। तीन बार राहुल जी के दफ्तर में हम गए राहुल जी से टाइम मांगने के लिए, उन्होंने हमें टाइम नहीं दिया और ना ही हमसे किसी ने बात करी। जो उनके इर्द गिर्द है वही उनकी बात करते हैं। ये मैं इस संगठन का गांधीनगर विधानसभा पूर्वी दिल्ली का मैं अध्यक्ष हूँ, ईस्ट का भी बूस्ट का भी। मैंने ऐसे नहीं छोड़ी। मैंने हमारे संगठन ने चौबीस बाईस दिन भूख हड़ताल करके राजीव हत्याकांड के मामले की बाईस दिन में फाइल खुलवा दी। हम तो वो क्रांतिकारी संगठन के कार्यकर्ता हैं जिसकी संचालक सोनिया जी हैं। आज देख लीजिए, आज जी मेरा मेरा ये I card देख लीजिए। और मैं तीन दफे गया राहुल जी से टाइम लेने के लिए, मुझसे किसी ने बात नहीं की, तो इसलिए छोड़ी हमने पार्टी। अगर हम पे कोई जुर्म साबित होता है तो मैं आज आत्महत्या कर लूंगा, नहीं तो उस भ्रष्टाचार को रहने नहीं दूंगा पार्टी के अंदर। अगर मुझमें कोई जुर्म साबित करते तो मैं आज आत्महत्या कर लूंगा और भ्रष्टाचारी को मैं बख्शूंगा नहीं, या उसका पार्टी से निकाल दूंगा या खुद मर जाऊंगा। ईमानदारी मेरा हक है और ईमानदारी में ये पार्टी जीत के आई है। जिन्होंने गलत हरकत की है उनको केजरीवाल ने एक मिनट नहीं लगाया, बाहर निकाल दिया।
ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਸਪੋਰਟਰਸ ਆਪਣੀ ਜੋ ਕਿ ਦੁੱਖ ਦਰਦ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਛੱਡਣ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਔਰ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਲਵਲੇ ਨੇ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਗੁੱਸਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅੱਜ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਮਾਈਕ ਤੇ ਫੁੱਟਦਾ ਪਿਆ ਹੈਗਾ ਔਰ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਗੁੱਸਾ ਹੀ ਵੋਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲ ਵੀ ਹੋਏਗਾ। ਕੀ ਬਣੇਗਾ ਉਹ ਤੇ ਤੇਈ ਮਈ ਦੀ ਤਰੀਕ ਹੀ ਦੱਸੇਗੀ। ਐਸੇ ਤਰੀਕੇ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਹੋਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਜੋੜਦੇ ਰਵਾਂਗੇ। ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ Akaal Channel.
Akaal Channel ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ। ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਲਈ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਨੂੰ ਕਲਿੱਕ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਣਾ।